जय हिंद। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों, भारत सरकार उन पूर्व सैनिकों को या उनके परिवार वालों को जिन्होंने 1965 और 1971 की लड़ाइयाँ लड़ी है और Samar Seva Star या पूर्वी या Pashchimi Star प्राप्त किया है, वो पूर्व सैनिक या तो खुद अभी इस दुनिया में है या फिर दुनिया छोड़ के चले जा चुके हैं, तो उनकी जो वाइफ हैं वो हैं, तो उनको 15 लाख रुपए देने के लिए एक प्रपोजल लेके आई है और इसके ऊपर काम भी चल रहा है। अब इसको लेकर department of ex serviceman welfare को जिम्मेदारी दी गई है कि वो इन पूर्व सैनिकों की जानकारियां मांगे। दोस्तों, जो रिकॉर्ड ऑफिस होता है वो सीट रोल को 50 साल के बाद में डिस्ट्रॉय कर देता है और अधिकारियों के जो अफसर रिकॉर्ड ऑफिस में डाटा है वो 15 साल के बाद में डिस्ट्रॉय कर दिए जाते हैं। तो ऐसी परिस्थिति में रिकॉर्ड ऑफिस और अफसर रिकॉर्ड ऑफिस के पास में डिटेल्स ना होने की वजह से ये लेटर जारी किए जा रहे हैं और उन पूर्व सैनिकों का डाटा मंगवाया जा रहा है। वो पूर्व सैनिक या पूर्व सैनिक के परिवार वाले जो पैंसठ इकहत्तर की लड़ाई में युद्ध लड़े हैं, जिनको तीनों में से कोई एक स्टार मिला है, वो अपनी जानकारियाँ अपने जिला सैनिक बोर्ड के जरिए या जिला सैनिक बोर्ड आनाकानी करता है तो राज्य सैनिक बोर्ड के जरिए, या राज्य सैनिक बोर्ड भी आनाकानी करता है तो केंद्रीय सैनिक बोर्ड के जरिए, या केंद्रीय सैनिक बोर्ड भी आनाकानी करता है तो आप directly department of ex serviceman welfare को भेज सकते हैं। जो आपने जानकारियां भेजी है उसका आपको अपना रिकॉर्ड रखना है। लेकिन दोस्तों, जो लेटर जारी किए जा रहे हैं, इन लेटर को ज़्यादातर जो पूर्व सैनिक है वो फेक बता रहे हैं। तो देखिए आप स्क्रीन पे 15 लाख वाला लेटर फेक है। हर कोई यही कह रहा है कि लेटर फेक है, क्योंकि वो जिला सैनिक बोर्ड में गए तो आजकल जिला सैनिक बोर्ड का एक ऐसा ट्रेंड बन चुका है कि जब तक उनके पास लेटर डाक के जरिए नहीं आता है वो उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं करते हैं, चाहे कैसी भी स्कीम आ गई हो। जबकि रक्षा मंत्रालय और भारत सरकार ने ये आदेश दे दिया है कि कोई भी लेटर है वो अब डाक के जरिए नहीं भेजे जाएंगे, या कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको छोड़ के जो लेटर्स है वो डाक के जरिए नहीं भेजे जाएंगे। जो पॉलिसी लेटर्स है वो डिपार्टमेंट की वेबसाइट पे अपलोड होंगे और जो जनरल लेटर्स है वो मीडिया के जरिए सर्कुलेट किए जाएंगे। अब इस मामले में जब जिला सैनिक बोर्ड के पास जाते हैं तो जिला सैनिक बोर्ड के जो कर्मचारी और अधिकारी कहते हैं कि हमारे पास ऐसा कोई लेटर नहीं आया, जबकि उनके व्हाट्सएप ग्रुप में, उनके मोबाइल में, सोशल मीडिया के जरिए उनके पास में भी लेटर पहुंच चुका है, लेकिन वो लाभार्थी को कहेंगे कि हमारे पास ऐसा कोई आदेश नहीं है।
राज्य सैनिक बोर्ड में भी वही कहानी, केंद्रीय सैनिक बोर्ड में भी वही कहानी। इसलिए पूर्व सैनिक इस मामले के बारे में लेकर पूछताछ की, उन्होंने जिला सैनिक बोर्ड में गए तो वहाँ पे जब उनको सही भरोसा नहीं मिला तो उन्होंने सोच लिया कि ये लेटर फेक है। लेकिन दोस्तों आपको मैं बता देता हूँ कि ये लेटर फेक नहीं है, ये प्रपोजल बिल्कुल इम्प्लीमेंट होने वाला है। जो पूर्व सैनिक इसको असली समझकर अपनी जानकारियाँ भेजेंगे तो उनको आने वाले समय में हो सकता है कि ये प्रपोजल जब फाइनल हो जाए तो 15 लाख रुपए मिल जाए, और जो फेक के चक्कर में रहेंगे, फेक नैरेटिव में रहेंगे, वो उस समय मुंह देखते रह जाएंगे। तो ज़रूरी नहीं है कि हर खबर फेक हो और ये भी ज़रूरी नहीं हो कि हर खबर सच हो। तो फेक खबरों के ज़माने में सच खबर भी फेक लगती है, तो हम अपना लाभ नहीं ले पाते हैं। तो इस फेक नैरेटिव से बाहर आओ और आगे इस वीडियो में आप असलियत जानो। सबसे पहले आप दोस्तों समझें, ये भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय के पूर्व सैनिक कल्याण विभाग का एक लेटर है और इस लेटर के जो जरिए बताया गया है कि 3 अगस्त 2022 को पहले रक्षा मंत्रालय की ओर से एक लेटर जारी किया गया और इस लेटर का जो सब्जेक्ट था वो था proposal for grant of one time payment of rupees 15 lakh under Yudh Samman Yojana, यानी युद्ध सम्मान योजना करके एक प्रपोजल आया है और उसके तहत उन पूर्व सैनिकों को 15 लाख रुपए वन टाइम पेमेंट दिया जाना है। ये प्रपोजल अभी भी चल रहा है, फाइनल नहीं हुआ है, क्योंकि इसमें जो जानकारियां हैं वो मांगी जा रही है और जानकारियों की अवेलेबिलिटी ना होने की वजह से इस प्रपोजल पर अभी तक कोई फाइनल डिसीजन नहीं हुआ है। तो 3 अगस्त 2022 को जो लेटर जारी किया गया था, उस लेटर के जरिए जो emergency commissioned officers, short service commissioned officers, regular regular commissioned officers, साथ ही साथ जेसीओ, जवान और सिविलियंस, इन सब के लिए है दोस्तों। अब क्या है कि जो अधिकारियों का डाटा है वो एम पी फाइव मांगेगा, जेसीओ जवानों का डाटा है वो M P eight I of R मांगेगा और सिविलियंस का डाटा उनका हेड ऑफ ऑफिस मांगेगा। अलग-अलग विभाग अपनी तरफ से जब लेटर जारी करेंगे तो उसमें केवल अपने ही रिलेटेड जो जेसीओ जवान अधिकारी सिविलियंस है उनके बारे में लिखेंगे। तो अलग-अलग जब लेटर जारी हो रहे हैं तो उसमें ये कयास लगाए जा रहे हैं कि इस लेटर में सिविलियन और ऑफिसर का नाम नहीं लिखा, इस लेटर में जेसीओ जवानों और सिविलियन का नाम नहीं लिखा और इस लेटर में जेसीओ जवानों और अधिकारियों का नाम नहीं लिखा। दोस्तों वो अपने विभाग की कार्रवाई है, वो जैसे करना चाहे वैसे करे, लेकिन मूल लेटर यानी ओरिजिनल लेटर ये है।
और इसमें अधिकारियों, जेसीओ, जवानों और डिफेंस सिविलियंस, इन सब का नाम मांगा गया है, जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। आपको मैं इनलार्ज करके यहाँ पे दिखा देता हूँ। देखिए, emergency commission officers, SSCOs, regular commission officers, PBORs और सिविलियन। क्या किया उन्होंने? Who actively participated in 1965 and 1971 wars, and और दोनों है। हो सकता है कि एक हमारा पूर्व सैनिक 1965 में लड़ा हो, फिर वो 1971 में भी सेवा में था तो उसमें भी लड़ा हो, या फिर हो सकता है कि 1965 में लड़ा हो उसके बाद वो रिटायरमेंट हो चुका हो, या फिर 1965 के बाद में भर्ती हुआ हो। लेकिन दोनों में पार्टिसिपेट करना जरूरी नहीं है, किसी एक युद्ध में पार्टिसिपेट किया हुआ होना चाहिए या फिर दोनों में होना चाहिए। साथ ही साथ क्या होना चाहिए, तीन तरीके के यहाँ पे स्टार दिए हुए हैं। ये थोड़ा डार्क किया हुआ, हाईलाइट किया हुआ है, आपको मैं बता देता हूँ। Samar Seva Star पहला, दूसरा Pashchimi Star और तीसरा Poorvi Star. तीन स्टार, इन तीनों स्टारों में से या तो कोई एक स्टार मिला हुआ होना चाहिए, उसका पार्ट ऑर्डर होना चाहिए, या फिर ये तीनों ही मिले हुए होंगे या इनमें से कोई दो मिले हुए होंगे तो भी वो एलिजिबल है। अब इसके बाद 18 अगस्त 2022 को फिर लेटर यहाँ पे जारी किया गया department of ex serviceman welfare का, जिसमें रिप्रेजेंटेशंस आए थे रेगुलर कमीशन ऑफिसर्स, पीबीओआर, उनके एसोसिएशंस द्वारा for providing comments in response army headquarters vide their letter dated 26 September 22 stated that the data of PBORs, regular commission officers, civilian personnel or their spouse who actively participated in 1965 and or 1971 wars is not available as the entire army was mobilized during the 1965 and 1971 wars. जब department of ex serviceman welfare ने अफसर रिकॉर्ड ऑफिस, जवानों के रिकॉर्ड ऑफिस और सिविलियन के रिकॉर्ड ऑफिस को लेटर लिखा कि आप ये सब जानकारियाँ उपलब्ध कराएं, तो उनकी तरफ से वापस department of ex serviceman welfare को लेटर लिखा गया, रिप्रेजेंटेशन दी गई कि ये जानकारियाँ हमारे पास नहीं है क्योंकि उस समय जो पूरी सेना है वो अंडर मोबिलाइज थी, तो कोई वहाँ पे रिकॉर्ड मेंटेन नहीं कर रहा था, इसलिए इसमें क्या किया जाए। तो इसके बाद department of ex serviceman welfare ने इनको लिखा या इस लेटर के जरिए स्पष्टीकरण जारी किया। In this regard it is intimated that this department is in receipt of many representations from PBORs and regular commission officers demanding the benefits of Yudh Samman Yojana. Hence such PBORs and regular commission officers do exist. यानी ये डाटा अवेलेबल ना होने की वजह से जो जितने भी जेसीओ जवान और अधिकारी हैं वो ये डिमांड कर रहे हैं कि हमें भी 15 लाख रुपए मिले। आगे पैरा थ्री में देखिए दोस्तों, मजे वाली बात लिखी हुई है। This department is of the view that once proposal for grant of one time payment of rupees fifteen lakh under Yudh Samman Yojana to ECOs and SSCOs who actively participated in 1965 and or 1971 wars and awarded with Samar Seva Star and or Poorvi Star और Pashchimi Star medals is approved. यानी यदि इस डिपार्टमेंट द्वारा जो इमरजेंसी कमीशन ऑफिसर्स और शॉर्ट सर्विस कमीशन ऑफिसर्स हैं उनके लिए 15 लाख रुपए मंजूर कर दिए गए, जिनको तीनों में से कोई एक मेडल मिला हुआ है या पैंसठ या इकहत्तर की लड़ाई में उन्होंने पार्टिसिपेट किया है, तो इसके बाद जो दूसरे पार्टिसिपेंट्स हैं जिसमें जेसीओ जवान और रेगुलर कमीशन ऑफिसर्स है, जो पेंशनर भी हो सकते हैं, Non Pensioners भी हो सकते हैं, वो भी इस तरीके की डिमांड करेंगे। This department will be flooded with litigation and there would be no legal ground to deny the benefit to them. इस पैराग्राफ में दोस्तों बहुत ही गहरी बात लिखी हुई है। जो इमरजेंसी कमीशन अफसर्स है और शॉर्ट सर्विस कमीशन अफसर्स है, उन्होंने department of ex serviceman welfare को लिखा कि आप हमें 15 लाख रुपए दे दीजिए, हमारे पास डेटा नहीं है, लेकिन आप 15 लाख रुपए हमें मंजूर कर दो, क्योंकि हमने उस समय पैंसठ और इकहत्तर की लड़ाइयाँ लड़ी है। तो department of ex serviceman welfare क्या कहना है कि यदि बिना डेटा की अवेलेबिलिटी के हमने ई सी ओज और एस एस सी ओज को पंद्रह पंद्रह लाख रुपए दे दिए और प्रपोजल को फाइनल कर दिया, तो बाकी जेसीओ जवान, रेगुलर कमीशन अफसर्स और सिविलियंस का क्या दोष है? वो भी हमारे को लिखेंगे कि आपने जब इमरजेंसी कमीशन अफसर्स को और शॉर्ट सर्विस कमीशन अफसर्स को दे दिया तो हमें भी दो, इनके पास डेटा नहीं है फिर भी इनको आपने 15 लाख रुपए दे दिए तो हमारी क्या गलती है। और यदि बाकी जेसीओ जवान और सिविलियंस को नहीं देंगे तो वो एफटी में जाएंगे, हाई कोर्ट में जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, लिटिगेशन लगाएंगे, याचिकाएं लगाएंगे, जिसकी वजह से कितनी याचिकाएं लग जाएगी और यहाँ पे याचिकाओं का ढेर लग जाएगा, तो हम ऐसे नहीं दे सकते। साथ ही साथ आगे देखिए पैरा फोर में जज advocate general branch has also advise to include even the personnel in receipt of pension from government organisation in the proposal. इसमें और भी यहाँ पे आगे आदेश दे दिया कि जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन से पेंशन ले रहे हैं उनको भी इसमें शामिल करो। तो एक और पॉइंट यहाँ पे बन चुका है, ऐड हो चुका है। इसलिए department of ex serviceman welfare का कहना है army headquarter is requested to provide the details, detailed data of all personnel और their spouses, जिसमें एस एस सी ओ हो, ई सी ओ हो, रेगुलर कमीशन ऑफिसर्स हो, पी बी ओ आर हो और सिविलियंस हो, who actively participated in 1965 and or 1971 wars and awarded with Samar Seva Star और Poorvi Star, Pashchimi Star medals.
The data may be provided in respect of every individual in the prescribed proforma. और आगे यहाँ पे फॉर्मेट दिया हुआ है, उस फॉर्मेट के अनुसार department of ex serviceman welfare ने कहा कि ये कोई मजाक नहीं है, पंद्रह पंद्रह लाख रुपए हम ऐसे ही नहीं दे सकते। हमारे पास यदि डाटा आएगा उनको हम चेक करेंगे, वेरीफाई करेंगे और सही पाया जाएगा कि पार्ट ऑर्डर पब्लिश है मेडल का और उस जेसीओ जवान अधिकारी या सिविलियन ने एक्चुअली 1965 एंड और 1971 वार में पार्टिसिपेट किया है, उनको हम 15 लाख रुपए देंगे। ईसीओज और एसएससीओज के ये कहने से कि आप हमें दे दो, बाकी की हमें कोई पता नहीं है, तो ऐसा नहीं होगा। ईसीओज और एसएससीओज ने कोई स्पेशल लड़ाइयाँ नहीं लड़ी है, सबने लड़ाइयाँ जिसने लड़ी है पैंसठ और इकहत्तर की उनको पता है, और जब लड़ाई लड़ी है तो उनका पार्ट ऑर्डर भी पब्लिश है। ये सब कुछ मिलेगा पार्ट ऑर्डर के ऊपर। मेडल मिला है करके किसी के पास रखा है उससे नहीं मिलेगा। जब एक बार लिस्ट वहाँ पे जाएगी, कंपाइल होगी department of ex serviceman welfare के पास, उसके बाद अलग-अलग रिकॉर्ड ऑफिस में जाएगी कंसर्न जेसीओ जवान और अधिकारी की, वहाँ से सर्टिफिकेट आएगा कि हाँ ये पार्ट ऑर्डर नंबर से इसका Samar Seva Star या पश्चिमी और Poorvi Star पब्लिश हो रखा है, तभी ये 15 लाख रुपए मिलेंगे। दूसरा, फाइनेंशियल कंडीशन भी देखी जाएंगी। हाँ, हालांकि इस समय कोई भी जो 1965 और 71 का जो हीरो है, जिसको हम पूर्व सैनिकों को हीरो कहते हैं, वो हो सकता है कि कहीं री एम्प्लॉय ना हो, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि उनकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी हो तो उनको नहीं मिलेगा। Department of ex serviceman welfare और भारत सरकार को लगेगा कि इनकी जो वित्तीय हालात ठीक नहीं है, तभी उनको 15 लाख रुपए दिए जाएंगे। तो दोस्तों, मेरा इस लेटर को दोबारा से समझाने का मतलब ये था कि ये पॉलिसी और जो प्रपोजल चल रहा है वो फेक नहीं है। इस फेक के चक्कर में किसी पूर्व सैनिक या उनके स्पाउस को ये पैसा एलिजिबल है तो वो वंचित रह जाएंगे। इसको आप असली समझ के, ओरिजिनल समझ के इसके ऊपर आप कार्रवाई ज़रूर करें। अब department of ex serviceman welfare के बार बार कहने के बाद, जैसे आप देख पा रहे हैं, एयर हेडक्वार्टर ने भी अपने सभी कमांड हेडक्वार्टर को लेटर भेजा है और सेम जानकारी मांगी है। Proposal for grant of one time payment of rupees fifteen lakh under Yudh Samman Yojana, 15 lakh रुपए मिलेंगे पैंसठ इकहत्तर की लड़ाई में लड़े हुए पूर्व सैनिकों को या उनके स्पाउस को, इसके लिए आप डाटा भेजें। जब एयर हेडक्वार्टर ने अपने कमांड हेडक्वार्टर को भेजा तो headquarter W S C Indian air force Subroto park ने आगे फिर भेजा, क्योंकि डाटा तो नीचे से मांगना है, अलग-अलग रिकॉर्ड ऑफिस से मांगना है, तो इन्होंने आगे फिर लिख दिया कि 15 लाख रुपए के लिए प्रपोजल आया हुआ है, इसलिए ई सी ओज, एस एस सी ओज, पूर्व सैनिकों, जे सी ओज और जो सिविलियन है उनके आप डाटा हमारे को भेजें ताकि हम आगे department of ex serviceman welfare को भेज सकें।
और इसको लेकर जो आर्मी हेडक्वार्टर MP five Bravo है, जो अफसर रिकॉर्ड ऑफिस है, उन्होंने भी 5 मार्च 2020 को हर एक अधिकारी को लिखा, कहा compilation of data of ECOs and SSCOs who actively participated in 1965 and 1971 wars for grant ex gratia award, जिसमें कहा गया कि Ministry of Defence is considering ex gratia award for ECOs and SSCOs who actively participated in 1965 and 71 wars and are in receipt of either of the following medals. क्योंकि अभी आपने जो department of ex serviceman welfare के लेटर में देखा कि वहाँ पे पहले E C Os and S S C Os ने कहा कि आप हमारे को दे दीजिए, बाकी को आप बाद में देखते रहना। तो उस समय ये लेटर जारी किया गया था कि यदि किसी को Samar Seva Star 1965, पूर्वी Pashchimi Star 1971 मिला हो तो आप हमें जानकारी भेजें। इसमें यह भी कहा गया है your record of service along with dossiers has been weeded out on expiry of the prescribed tenure of 15 years in terms of para 619C regulation for the army 1987 revised. Therefore, it ordered to compile the complete data of affected officers NOKs. It is requested to provide the requisite details as per appendix attached along with supporting document on priority by डाक और ईमेल। और ईमेल है जो officer dot record at the rate G O V dot in. साथ ही साथ यहाँ पे लैंडलाइन, ईमेल, वेबसाइट सब दिया हुआ है। कहा कि आपका 15 साल के बाद में जो रिकॉर्ड ऑफ सर्विस है वो नष्ट कर दिया गया है, हटा दिया गया है, इसलिए आप हमें अपनी जानकारियाँ भेजें। और यही कंडीशन जेसीओ जवानों के लिए 50 साल है। जेसीओ जवानों के जो सीट रोल होते हैं वो 50 साल के बाद में डिस्ट्रॉय कर दिया जाते हैं और अधिकारियों के जो रिकॉर्ड ऑफ सर्विस है वो 15 साल के बाद में डिस्ट्रॉय कर दिए जाते हैं। जब रिकॉर्ड नहीं है अवेलेबल रिकॉर्ड ऑफिस में और अफसर रिकॉर्ड ऑफिस में, तभी ये डाटा है जो डायरेक्टली पूर्व सैनिकों और उनके स्पाउस से मांगा जा रहा है। क्योंकि यहाँ बार बार कहा जा रहा है कि ये डाटा तो रिकॉर्ड ऑफिस में होना चाहिए, ये डाटा तो अफसर रिकॉर्ड ऑफिस में होना चाहिए। तो दोस्तों रेगुलेशन फॉर द आर्मी 1987 ये कहती है कि अधिकारियों के 15 साल के बाद और जेसीओ जवानों के 50 साल के बाद में जो रिकॉर्ड ऑफ सर्विस और सीट रोल है वो डिस्ट्रॉय किए जा सकते हैं। और उसी के मुताबिक यदि नहीं करते हैं तो वहाँ पे लाइब्रेरी फुल भर जाएगी। तो ये एक लिस्ट बना के बोर्ड ऑफ अफसर होता है और इन सीट रोल और रिकॉर्ड ऑफ सर्विस को डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। अब इसी मुद्दे के ऊपर आप यहाँ पे देखें जो जेसीओ और जवानों के लिए कार्यालय है आर्मी हेडक्वार्टर में M P eight I of R army headquarter, उन्होंने सभी रिकॉर्ड ऑफिस को फिर भी लेटर जारी किया है जिसमें यही बात लिखी गई है कि 15 लाख रुपए उन पूर्व सैनिकों को देना है, इसलिए आप इसकी जानकारी यहाँ पे भेजें। लेकिन दोस्तों 1965 और 1971, यदि आप 1965 से 50 साल जोड़ें तो 2015 में ये 50 साल ख़त्म हो चुके हैं। इसका मतलब रिकॉर्ड ऑफ सर्विस को डिस्ट्रॉय कर दिया गया है सभी रिकॉर्ड ऑफिसेज द्वारा। और दोस्तों ऐसा कम ही पूर्व सैनिकों के डाटा या सीट रोल अभी अवेलेबल है। केवल उन्हीं के सीट रोल्स अवेलेबल हो सकते हैं जो 1965 लड़ाई से कुछ ही सालों पहले वो सेना में भर्ती हुए हो, तो उनके सीट रोल्स रिकॉर्ड ऑफिस में हो सकते हैं। और जो 1965 के दौरान या उसके आसपास एक दो साल के बाद में जो रिटायरमेंट ले चुके हों, तो उनके 50 साल जो सीट रोल डिस्ट्रॉय करने की लिमिट है 50 साल, वो 2015-16 में ख़त्म हो चुकी है। इसी प्रकार 1971 वालों की आप उसमें 50 साल जोड़ें तो 2021-22 में उनकी भी लिमिट ख़त्म हो चुकी है। तो मोस्टली जो उस समय पूर्व सैनिक थे उनके रिकॉर्ड ऑफ सर्विस डिस्ट्रॉय हो चुके हैं। तो दोस्तों इस प्रकार 1974 तक रिटायरमेंट वाले जो पूर्व सैनिक हैं उनके 50 साल 2024 में हो चुके हैं। अब किन के सीट रोल अवेलेबल है, किन के सीट रोल अवेलेबल नहीं है, लेकिन 100% उन पूर्व सैनिकों के डाटा रिकॉर्ड ऑफिस और अफसर रिकॉर्ड ऑफिस में अवेलेबल नहीं है। कुछ पूर्व सैनिकों के हो सकते हैं। यहाँ पे जो आई ऑफ आर ने लिखा है कि one time payment of rupees 15 lakh under Yudh Samman Yojana is under consideration with department of ex serviceman welfare has sought additional data in respect of personnel और their spouses, JCOs और OR who actively participated in 1965 and और 1971 wars। तो ये डाटा कब तक रिकॉर्ड ऑफिस से मांगा है? 25 अगस्त 2024 तक। अब रिकॉर्ड ऑफिस के पास डाटा नहीं होने की वजह से रिकॉर्ड ऑफिस उन पूर्व सैनिकों को लेटर लिखेगी जिनका कि रिकॉर्ड ऑफिस में जो मास्टर लिस्ट है 1965 और 1971 के जो वॉर हीरोज है उनके घर पे हो सकता है कि लेटर लिखे, उनसे जानकारी मांगे। तो इससे अच्छा ये है कि आप खुद यदि एक 1965 या 71 के वार हीरो हैं या फिर आप 1965 या 71 के वार हीरो की वाइफ हैं, तो आप खुद अपनी तरफ से लेटर लिख दें और हर जगह इसकी कॉपी भेज दें। रक्षा मंत्रालय, अपने रिकॉर्ड ऑफिस, जिला सैनिक बोर्ड, साथ ही साथ department of ex serviceman welfare को, ताकि आपका डाटा कंपाइल हो सके और सही जगह पे सही कार्रवाई हो सके। और इस 15 लाख रुपए पाने के लिए ज़्यादा जानकारियाँ नहीं मांगी गई है। एक फॉर्मेट दिया गया है जो आप अपने एक ब्लैंक पेपर के ऊपर पेन से भी बना सकते हो। Department of ex serviceman welfare को चाहिए आपसे ये जानकारियाँ। पहली आपकी जानकारी, आपका आर्मी नंबर, आपका रैंक, आपका नाम और आपकी अभी उम्र कितनी है, आपका होम एड्रेस क्या है, आपका मोबाइल नंबर क्या है, आपके पास में कितनी ज़मीन है, कितने प्लॉट है और कितने फ्लैट है। साथ ही साथ लास्ट 5 साल का आपका जो इनकम टैक्स डिटेल्स है वो चाहिए, जिसमें आप फॉर्म 16 लगा सकते हो, 26 एस लगा सकते हो, या ये नहीं है आपके पास तो आप जो रेवेन्यू अफसर है उससे रेवेन्यू सर्टिफिकेट यानी इनकम सर्टिफिकेट लगा सकते हो। फिर आपके जो प्रेजेंट ऑक्यूपेशन क्या है, अभी आप क्या कर रहे हो, क्योंकि आपकी उम्र इतनी हो चुकी होगी या आप एक वॉर हीरो की वाइफ है तो आपकी उम्र इतनी हो चुकी होगी कि आप ऐसा कोई ऑक्यूपेशन नहीं कर रहे हैं, आप घर पे आराम कर रहे होंगे। और हम आशा करते हैं भगवान से कि आप हमेशा स्वस्थ रहें और ये जो प्रपोजल फाइनल हो और आपको 15 लाख रुपए मिले। उसके बाद आपकी जो प्रेजेंट एनुअल इनकम क्या है, अपनी पेंशन पूरे साल की जोड़ के यहाँ पे लिख दो। रिमार्क में आप कुछ लिखना चाहते हैं तो लिख दो। साथ में आपके पास जो भी Document है, पीपीओ है, आपकी डिस्चार्ज बुक है, अपने बैंक अकाउंट पासबुक की फ़ोटोकॉपी है, ये सब इस परफॉर्मा के साथ लगा के, और आपके यदि जिला सैनिक बोर्ड मदद नहीं करता है तो आप कहीं पे भी कोर्ट कचहरी में या लेटर लिखवा के, आपको मैंने बताया जैसे अपने रिकॉर्ड ऑफिस, जिला सैनिक board, department of ex serviceman welfare, रक्षा मंत्रालय, साथ साथ केंद्रीय सैनिक बोर्ड को आप सभी जगह 5-6 लेटर बना के उनको आप स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट कर दें। जब भी वहाँ पे प्रपोजल फाइनल होगा तो आपका नाम लिस्ट में शामिल हो जाएगा। लेकिन कंडीशन ये है 1965 या 71 में लड़ाई लड़ी हुई होनी चाहिए और Samar Seva Star या पूर्वी या Pashchimi Star मिला हुआ होना चाहिए। इसकी ऑथेंटिसिटी रिकॉर्ड ऑफिस से अपने आप department of ex serviceman welfare करवा लेगा कि उसका पार्ट ऑर्डर पब्लिश है या नहीं। अभी आपको इतना ही करना है कि अपनी जानकारियाँ भेजनी है। ये कोई फेक नहीं है, ये 100% सच खबर है। कहीं पे आपको इसकी तहकीकात करने की आवश्यकता नहीं है। आप चाहे तो directly department of ex serviceman welfare में कॉल कर सकते हैं, उनसे पता कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे department of ex serviceman welfare के कॉन्टैक्ट नंबर दे रहा हूँ। इन कॉन्टैक्ट नंबर को आप नोट कर लें या स्क्रीनशॉट कर लें और उसके बाद आप उनको एक बार कॉल करके पूछ सकते हैं। देखिए, doctor P H Prasad joint secretary है एक्स सर्विसमैन वेलफेयर के, और उनके जो टेलीफोन नंबर है two three zero double one eight zero four. इससे पहले zero double one S T D code लगा लें। उनकी ईमेल आईडी है J S E S W at the rate N I C dot in और उनका ऑफिस एड्रेस है, क्योंकि कुछ पूर्व सैनिक ऑफिस एड्रेस पूछ रहे थे कि भेजने कहाँ पे, तो 99 A south block new Delhi double one double zero double one, इस पे अपने Document भेजने हैं। कॉल करना है तो नंबर दिए गए हैं, फैक्स करना है तो नंबर दिए गए हैं, ईमेल करना है तो नंबर दिए गए हैं। तो दोस्तों ये थी जानकारी। तो दोस्तों ये थी जानकारी युद्ध सम्मान योजना के बारे में। 15 लाख रुपए के लिए प्रपोजल चल रहा है। अपनी जानकारियाँ समय पे भेजें और इसके बारे में आपको और कुछ पूछना है तो आप कमेंट कर सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए आप यहाँ पे दिए गए नंबरों पे कॉल कर सकते हैं। तो आपको जानकारी कैसी लगी? यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आगे भी आप सही और सटीक जानकारियाँ पाते रहने के लिए चैनल को Subscribe जरूर करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.